नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आरक्षित पदों पर भर्ती को नहीं मिल रहे हैं शिक्षक अभ्यर्थी, महिलाओं को फिर एक मौका संभव। मंत्री। परेशानी, महिला SC ST कोटे के पद बड़ी संख्या में रह जा रहा है खाली। छठे चरण में अब 13 अगस्त को ही काउंसलिंग बाकी। मुखर्जी सेमिनार का गेट तोड़ा, साहिबगंज की काउंसलिंग रद्द। शहर में काउंसलिंग में कई सीटें रह गईं खाली। नई पीढ़ी में नहीं मिल रहे संस्कृत के आचार्य व उर्दू के जानकार। प्रखंड शिक्षक के लिए 8 अभ्यर्थियों की काउंसलिंग। तो चलिए आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। पहले इस खबर पर नज़र डाल लेते हैं जो 8 कैंडिडेट का जो सिलेक्शन हुआ, देख सकते हैं। प्रखंड शिक्षक के लिए 8 अभ्यर्थियों की काउंसलिंग और जिनका जो काउंसलिंग हो गया उनको कंग्रेचुलेसन हमारी टीम की तरफ से। काउंसलिंग के दौरान चयनित अभ्यर्थी बीडीओ और प्रमुख अन्य, ये मोहनपुर का है, देख सकते हैं। प्रखंड शिक्षक नियोजन इकाई ने काउंसलिंग के बाद 8 अभ्यर्थियों का नियोजन किया। बीआरपी अश्वनी कुमार पंडित ने बताया कि वर्ग 6 से 8 के लिए कुल रिक्तियां 15 थीं, जिनमें हिंदी में 1, अंग्रेजी में 5, संस्कृत में 4 और विज्ञान में 5 रिक्ति थी। उक्त रिक्ति के विरुद्ध हिंदी में 0, अंग्रेजी में 3, संस्कृत में 1 और विज्ञान में 4 अभ्यर्थियों का नियोजन किया। 6 सीटें खाली रह गई। काउंसलिंग RSV inter college Samastipur में प्रखंड प्रमुख संगीता देवी की अध्यक्षता में की गई। इस अवसर पर DPO Ravindra Kumar, BDO Ram Pukar Yadav, BO Manju Singh, BRP Rajiv Kumar Verma, लेखा सहायक योगेश कुमार, भीम कुमार यादव, रंजीत कुमार, निरंजन कुमार आदि उपस्थित थे। समाचार लिखे जाने तक कक्षा 1 से 5 के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई थी। अब यहाँ पे देख लेते हैं, नई पीढ़ी में नहीं मिल रहे संस्कृत के आचार्य व उर्दू के जानकार। कहाँ संस्कृत के टीचर नहीं मिल रहे। देख सकते हैं 128 में से आचार्य के लिए सिर्फ 28 शिक्षक ही मिल सके संस्कृत के। 20 शिक्षकों के टोटा 31 में मात्र 8 शिक्षक ही मिल सके हैं उर्दू के लिए। ये भागलपुर की खबर आ रही है जो कि हम आपको दे रहे हैं। नई पीढ़ी में शिक्षक नियोजन के दौरान शिक्षक तो मिल रहे हैं, लेकिन संस्कृत ना तो आचार्य जी मिल रहे हैं और ना ही उर्दू के जानकार उस्ताद। पिछले कुछ दिनों से नियोजन हो रहा है। भागलपुर का आसपास के जिलों ही नहीं, दूसरे प्रदेशों झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल के आवेदक शिक्षकों की काउंसलिंग में शामिल होने आ रहे हैं, लेकिन भाषाई विषयों में शिक्षकों की कमी पूरी नहीं की जा पा रही है।
सोमवार को हुई मध्य विद्यालयों के लिए काउंसलिंग में संस्कृत में 128, आचार्य के पद के लिए मात्र 28 आवेदक ही पहुंचे। ऐसे में 100 पद खाली रह गया है। वहीं उर्दू में 31 में 9 शिक्षक ही मिल सके हैं। मंगलवार को भी 1 से 5वीं तक के लिए हुई शिक्षकों के नियोजन में उर्दू में 153 पदों में मात्र 17 शिक्षक ही मिले हैं। वहीं 6 से 8 में अंग्रेजी में 40 में से 18 शिक्षक ही मिले हैं। ऐसे में देखा जा रहा है कि शिक्षकों की कमी भाषाई विषयों में ज़्यादा है। जिला स्कूल, जिला गर्ल स्कूल हो या ऐसे कई बड़े स्कूल हैं जहां न तो संस्कृत के आचार्य मिलेंगे न ही उर्दू के उस्ताद। इन स्कूल के बच्चे खुद किताबों को पढ़ते हैं या ट्यूशन से अपना कोर्स पूरा करते हैं और पास होते हैं। अब नियोजन में भी ये शिक्षक नहीं आ रहे हैं तो आखिर इन शिक्षकों को कहाँ से लाया जाए तो यहाँ के छात्रों को पढ़ा सकेंगे। विज्ञान के एक सरकारी शिक्षक ने कहा है कि वह भी संस्कृत पढ़े हैं, लेकिन संस्कृत में रोजगार की कमी के कारण वह इंटरमीडिएट में छोड़ दिए। शिक्षा विभाग के एक अधिकारी ने भी कहा है कि शिक्षक बनने के अलावा को संस्कृत या उर्दू आदि में छात्रों को काफ़ी विकल्प नहीं दिखता, इसलिए इसमें काफ़ी रुचि नहीं लेते हैं। मंगलवार को भी 14 केंद्रों पर काउंसलिंग हुई, जिसमें सिर्फ समान में 1224 में से मात्र 607 पद भरे गए, शेष आवेदक नहीं मिलने से खाली रह गए। शहर में काउंसलिंग की कई सीटें रह गई खाली। ये हम दरभंगा का अपडेट हम आपको दे रहे हैं। देख सकते हैं 17 केंद्रों पर काउंसलिंग। शहर के 17 केंद्रों पर 1150 पदों के लिए हुई काउंसलिंग। बेसिक ग्रेड के प्रखंड शिक्षकों के लिए हुई काउंसलिंग। छठे चरण के प्रखंड शिक्षक नियोजन की 3 दिवसीय काउंसलिंग के अंतिम दिन मंगलवार को बेसिक ग्रेड के 1150 पदों पर चयन प्रक्रिया को लेकर काउंसलिंग का कार्य संपन्न हुआ। डीओ विभा कुमारी के अनुश्रवण शांतिपूर्वक ढंग से काउंसलिंग हुई। शहर के 17 केंद्रों पर काउंसलिंग की गई। इसमें बेसिक ग्रेड के 955 समान एवं 195 उर्दू शिक्षक बहाल किए जाने थे, लेकिन अंतिम प्रतिवेदन मिलने के बाद ही यह कहा जा सकता है कि कितने अभ्यर्थियों का चयन इन पदों के लिए हो सका। शाम 6:45 बजे यानी कि 6:45 बजे तक प्राप्त प्रतिवेदन के आधार पर अलीनगर में 45 पदों के लिए मात्र 25, बेहड़ी में 122 में से 69, गौड़ा बौरम में 66 में से 38, हायाघाट में 37 में से 23, केवटी में 49 में से 35, तारडीह में 31 में से 13, बेनीपुर में 15 में से 6, सदर प्रखंड में से 67 में से 45, हनुमान नगर में से 28 में से 15, जाले में 16 में 8 तथा कुशेश्वर स्थान पश्चिम में 75 पदों की जगह मात्र 29 अभ्यर्थियों का चयन किया जा सका। बाकी सभी सीटों फिर से रिक्त रह गई है।
काउंसलिंग के दौरान डीओ ने जगह जगह भ्रमण कर जायजा लिया। शिक्षा विभाग के वरीय डीपीओ विजय चंद्र भगत, संजय देव कन्हैया एवं कुमार सत्यम, संदीप रजन, वरीय सहायक रमन कुमार ठाकुर एवं नियोजन कोषांग के प्रतिनियुक्त कर्मियों सुनील कुमार झा, सुधीर कुमार सिंह आदि वे जानकारी लेती रहीं। गौरतलब है कि पहले दिन 7 अगस्त को हुई काउंसलिंग में कुछ केंद्रों पर प्रतिनियुक्त अधिकारी एवं कर्मियों की ओर से लापरवाही बरते जाने के मामले शहर के जाने के मामले को लेकर डीओ दूसरे दिन की काउंसलिंग से काफ़ी सख्त हो गई है। अनियमितता बरते जाने वाले केंद्रों को लेकर 3 सदस्यीय जांच कमेटी का गठन कर दिया गया है। काउंसलिंग में कुछ केंद्रों पर अभ्यर्थियों की भारी भीड़ देखी गई। कुशेश्वर स्थान पूर्वी के लिए निर्धारित केंद्र देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद +2 बालिका विद्यालय दरभंगा टावर पर एवं बहेड़ी प्रखंड के लिए निर्धारित केंद्र सभी मुस्लिम हाई स्कूल में अभ्यर्थियों की भारी भीड़ देखी गई। अन्य केंद्रों पर अपेक्षाकृत अभ्यर्थियों की कम संख्या देखी गई। मंगलवार को हुई काउंसलिंग के बाद जो दृश्य उभर कर सामने आया, इससे स्पष्ट पता चलता है कि सभी प्रखंडों में भारी मात्रा में पद रिक्त रह गए हैं। ये डाटा हमने आपको दरभंगा का दिया। अब चलिए मुजफ्फरपुर का कुछ डाटा हम आपको दे देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1907 यानी कि लगभग 2000 सीटों में कितने का चयन हुआ वो हम बता देते हैं। शिक्षक नियोजन के लिए हुई काउंसलिंग में स्थापना कार्यालय में देर शाम तक 7 प्रखंडों से नियुक्ति की रिपोर्ट आई है। इनमें कांटी में 34 समान शिक्षक और 6 उर्दू शिक्षक, औरई में 57 समान शिक्षक और 3 उर्दू शिक्षक, मीनापुर में 11 समान शिक्षक और 10 उर्दू शिक्षक, मोतीपुर में 80 समान शिक्षक और 1 उर्दू शिक्षक, मुसहरी में 22 समान शिक्षक और 5 उर्दू शिक्षक, कटरा में 29 समान शिक्षक, यहाँ एक भी उर्दू शिक्षक की नियुक्ति नहीं हुई है। सरैया में 74 समान शिक्षक और 2 उर्दू शिक्षकों की बहाली हुई है, जो कि आप देख सकते हैं। इसका वीडियो हमने उस चैनल पर बना के डाल दिया, आप वहां से देख सकते हैं। अब यहाँ देख लीजिए, खबर पटना से आ रही है कि आरक्षित पदों पर भर्ती को नहीं मिल रहे हैं शिक्षक अभ्यर्थी। महिलाओं को फिर एक बार मौका मिलेगा, लेकिन ये खबर एक बार देख लेते हैं कि क्या ऐसा निकल के आ रहा है। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तहत करीब 94,000 शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। काउंसलिंग के माध्यम से उम्मीदवारों के अंतिम रूप से चयन की प्रक्रिया करीब करीब समापन की ओर है। अब सिर्फ एक दिन यानी कि 13 अगस्त को पंचायत शिक्षक नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग शेष है और इसमें पद भी बड़ी संख्या में होगी। लेकिन अब तक अंतिम रूप से शिक्षक अभ्यर्थियों को चयन की जो सूचना नियोजन इकाइयों से शिक्षा विभाग को मिले हैं वह उत्साहवर्धक नहीं है। हालांकि विभाग को अभी 9 और 10 अगस्त के चयन की अंतिम रिपोर्ट नहीं मिल पाई है। बावजूद इसके दो चरणों जुलाई और अगस्त में हुई काउंसलिंग को लेकर निर्धारित पदों की तुलना में चयन काफ़ी कम हुआ है और हजारों की संख्या में पद रिक्त रह गए हैं। विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक आरक्षित श्रेणी के पदों पर उम्मीदवार कम मिल रहे हैं, यानी कि जो आरक्षण का है उसमें कम उम्मीदवार मिल रहे हैं। कई नियोजन इकाइयों में कई आरक्षित श्रेणी के एक भी उम्मीदवार काउंसलिंग में टर्नअप नहीं हुए हैं। भाषा, विज्ञान और गणित में रिक्ति की तुलना में प्रारंभिक शिक्षक काफ़ी कम मिल रहे हैं। महिलाओं के 50% पद आरक्षित हैं, लेकिन महिला अभ्यर्थी नहीं मिलने से पद खाली रह जा रहे हैं। नियोजन को लेकर अंतिम रूप से चयन की जो तिथि बार रिपोर्ट शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने सार्वजनिक की है, वह भी इसकी तस्दीक कर रही है। 7 अगस्त की काउंसलिंग की ही बात करें तो इस दिन 31 जिलों के 273 प्रखंड नियोजन इकाइयों में 1910 पदों में से 492 रिक्त रह गए। आलम यह है कि दरभंगा जैसे बड़े जिले में 752 में से 302 और अरवल जैसे छोटे जिलों में 125 पदों में से 30 खाली रह गए। अर्थात एक जिले में 40% तो दूसरे में करीब 25% पद खाली रह गए हैं। ये तमाम जिलों का अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, और भी कुछ जिलों का अपडेट आएगा तो वो अपडेट हम आपको ज़रूर देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।